हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू वनस्पती दर्शन और फायदे वनस्पती दर्शन और फायदे में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं अश्वगंधा ओशिती अश्वगंधा बहुत ही महतुपूर्ण ओशिती है यह आयरुवेद में बहुत ही प्रसिद्ध है वजन को बढ़ा के लिए लेकिन वजन बढ़ाने के साथ साथ यह हमारे शरीर की अन्य और भी तरह की बिमारियों को दूर करने की शमता रखती है और हमें कई तरह से हमारे शरीर को प्रोटेक्ट करती है तो फ्रेंड्स इस वीडियो को देखिए और जानिए कि अश्वगंधा हमारे शरीर क से रहता है तो जिन भी व्यक्तियों का रख्त चाप उच्छ या फिर कम रहता है उनको अश्रोगंदा की चौन का सेवन करना चाहिए अश्रोगंदा का चौन हमें चर्म रोगों से दूर रखता है तो इसकी डिसीज जो भी इस भी तरह की होते हैं तो विम्हें तरह की स्कीन डिसीज से चर्म रोगों से दूर रहने के लिए आपको अश्रोगंदा का चौन इस्तमाल करना चाहिए इसके लिए आप सुबह सुबह इसको गाय के दूद की साथ सेवन इसका कर सकते हैं अश्रोगंदा का चौन वचन को बढ़ाने के लिए भी बहुत फायदेमंद होता ह तो सुरह साम आपको एक एक चमच अश्वगंधा गाय के दूद के साथ सेवन करना चाहिए अश्वगंधा की कैप्सूल जो है वो हुर्द्य में रक्त के बहाब को सही तरीके से रखते हैं तो आपको इसके लिए अश्वगंधा की कैप्सूल का प्रयोग करना चाहिए अश् तो अपनी में मोरी को स्ट्रॉंग बनाए रखने के लिए आपको अशुगंदा का जीवन करना चाहिए अशुगंदा को लेकर बारी कर दीजिए काट दीजिए ताकि यह आसानी से पिस चाहें और इनका लेप बन जाए आपकी शरीर पर अगर कोई घाओ बन गया है या फिर सूजन हो रही है या फिर तो अचा पर दाने निकल रहे हैं तो आप इस लेप को उस जगा पर लगाए ये तोचा की घाओ को भरने में बहुत सायक है और आपके कील मुहासे भी चल्दी ही दूर करेगा जो दाने हैं वो भी आसानी से दूर करता है तथा जो सूजन है उसको उतारने में बहुत ही फायदेमन होता है जल्दी ही ये संबंदित महत पूर्ण सूचनाय थी अश्वगंदा की विशेश ओषदेगुन थे एम शूर आपने बहुत अच्छे से ध्यान से इस वीडियो को देखा और सुना होगा तो अगर आप भी इसी तरह की इससे संबंदित किसी भी बिमारी से पीरित है तो इसके उपायों को परयोग में लाइए यह उपाय आप घर पर बहुत ही आसानी से कर सकते हैं तो अपने बिमारियों को दूर कीजिए और स्वस्त और हस्ट पुस्ट रहिए इसी के साथ आप हमारे चैनल से जुड़ जाईए और इसके लिए आप हमारे चैनल को नीचे देगे रेड निसान द कबोरा हमसे अपनी problem शेर कर सकते हैं आप हमसे comments तो आप पूछ सकते हैं अगर आपको कोई problem है हम आपके comments का बहुत जल्द ही reply देने की कोशिश करेंगे तथा आपकी समस्या का समाधान करेंगे थैंक you for watching my video thank you so much friends